आज हम आप लोगों को संयोजी ऊतक अथवा connective tissue के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। संयोजी ऊतक शरीर में विभिन्न ऊतकों को बांधने या जोड़ने का कार्य करते हैं और शरीर को सुरक्षा, सहारा तथा दृढ़ता प्रदान करते हैं। मतलब जो connective tissue होते हैं ये ऑर्गन्स को कनेक्ट करने का काम करते हैं। किसको? ऑर्गन्स को। यानी इन लाइंस का मतलब है कि संयोजी ऊतक जो होता है ये शरीर में विभिन्न अंगों को सपोर्ट देता है, सपोर्ट, और अंगों को अपने स्थान पर बनाए भी रखता है और उन्हें आपस में जोड़ने का कार्य भी करता है। इसी कारण से संयोजी ऊतक लगभग सभी अंगों में पाया जाता है, जितने भी अंग होते हैं लगभग में सभी अंगों में अथवा सभी ऑर्गन्स में पाया जाता है। और शरीर में इसकी मात्रा सबसे अधिक होती है। अगर पूछा जाए हमारे शरीर में सबसे अधिक कौन सा ऊतक पाया जाता है, तो सबसे अधिक संयोजी ऊतक पाया जाता है। यानी connective tissue अथवा संयोजी ऊतक हमारे शरीर में सबसे ज्यादा पाया जाता है, लगभग में तीस प्रतिशत आप मानकर चलिए। चलिए अब संयोजी ऊतक की विशेषताओं को समझ लेते हैं। तो पहली विशेषता है संयोजी ऊतक की उत्पत्ति भ्रूण के मीसोडर्म से होती है। यानी जो connective tissue है इसकी उत्पत्ति किससे हुई है? एम्ब्रियोनिक मीसोडर्म से डेवलप हुआ है। किससे? एम्ब्रियोनिक मीसोडर्म से डेवलप हुआ है। यानी connective tissue embryonic mesoderm से डेवलप होता है, भ्रूणीय मीसोडर्म से विकसित होता है। फिर दूसरी विशेषता है संयोजी ऊतक की कोशिकाओं में अंतराकोशिकीय पदार्थ अधिक होता है, अर्थात कोशिकाओं के बीच-बीच में खाली स्थान अधिक पाया जाता है, इसीलिए कोशिकाएं जो होती हैं दूर-दूर छितरी पड़ी रहती हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कि इनमें कोशिकाएं कम संख्या में होती हैं, क्योंकि दूर-दूर होती हैं, अंतराकोशिकीय स्थान अधिक होता है, इसलिए कम संख्या में होती हैं। फिर अगला पॉइंट है इसका मैट्रिक्स अक्रिस्टलीय, पारदर्शी और सघन होता है। यानी इनका जो मैट्रिक्स होता है जेली की तरह तरल होता है। सघन का मतलब है कठोर भी हो सकता है। फिर जानते हैं संयोजी ऊतक के प्रकार, यानी types of connective tissue. तो संरचना और कार्य के आधार पर, यानी स्ट्रक्चर और फंक्शन के बेस को लेकर के संयोजी ऊतक कई प्रकार के बताए गए हैं। पहला है रक्त या रुधिर भी आप इसको कह सकते हैं, खून कह सकते हैं, अंग्रेजी में Blood कहा जाता है। फिर दूसरा है अस्थि या Bone अथवा हड्डियां भी आप इनको कह सकते हैं जो बड़ी वाली होती हैं। फिर तीसरा है उपास्थि या Cartilage, यानी कि छोटी हड्डियां लचीली वाली। फिर चौथा है स्नायु या Ligament, पांचवा कंडरा अथवा टेंडन, फिर छठवां है वसा ऊतक या वसामय ऊतक अथवा फैटी टिश्यू। और फिर सातवां है अंतरालीय ऊतक अथवा एरियोलर टिश्यू या एरियोलर ऊतक। इनमें से जो रुधिर है, ये रुधिर तरल संयोजी ऊतक होता है। तरल, इसके दो घटक होते हैं मुख्य रूप से, प्लाज्मा और रुधिर कणिकाएं। यानी रुधिर के मुख्य रूप से दो भाग हुए, प्लाज्मा और रुधिर कणिकाएं। प्लाज्मा रुधिर का पीले रंग का तरल वाला भाग होता है, जो रुधिर में पीले रंग का तरल वाला भाग होता है उसे प्लाज्मा कहते हैं। और रुधिर जो कणिकाएं हैं ये रुधिर कोशिकाएं होती हैं, जो मुख्य रूप से तीन प्रकार की होती हैं। रुधिर कणिकाएं या रुधिर कोशिकाएं कितने प्रकार की? तीन प्रकार की होती हैं। नंबर एक, लाल रुधिर कणिकाएं, जिन्हें आरबीसी कहा जाता है, आरबीसी यानी रेड ब्लड कार्पस। फिर दूसरी है श्वेत रुधिर कणिकाएं, जिन्हें डब्ल्यूबीसी कहा जाता है, व्हाइट ब्लड कार्पस कहा जाता है। और तीसरी है रुधिर प्लेटलेट्स यानी थ्रोम्बोसाइट्स भी कहा जाता है। अब जो अस्थि है या Bone है, जिसे हम लोग हड्डी के नाम से जानते हैं, ये संयोजी ऊतक जो होता है यह ठोस और कठोर संयोजी ऊतक होता है। ठोस भी होता है, कठोर भी संयोजी ऊतक होता है। ये जो हमारे शरीर का कंकाल तंत्र बनाता है, अथवा कह लीजिए कि Bone जो होती हैं ये हमारे बॉडी का स्केलेटन सिस्टम बनाती हैं, या कह लीजिए कि अस्थियां अथवा हड्डियां हमारे शरीर का ढांचा बनाती हैं, ढांचे का निर्माण करती हैं। और जो हमारे शरीर में कोमल कोमल से अंग पाए जाते हैं उन कोमल अंगों की रक्षा भी करती हैं। फिर नेक्स्ट संयोजी ऊतक है उपास्थि, अथवा इसे अंग्रेजी में Cartilage कहा जाता है। तो इन्हें हम छोटी व लचीली हड्डियां भी कह सकते हैं। मतलब जो Cartilage हैं अथवा उपास्थियां हैं ये सुदृढ़ लचीला संयोजी ऊतक होता है। उपास्थि अपने ऊपर पड़ने वाले हर तरह के स्ट्रेस को रोकती है या हर तरीके के स्ट्रेस को सह लेती है, क्योंकि लचीली होती है। फिर है स्नायु अथवा Ligament. तो स्नायु या Ligament ऊतक बहुत ही लचीला और मजबूत तंतुमय ऊतक होता है। जो स्नायु अथवा Ligament है ये बहुत ही लचीला और तंतुमय ऊतक होता है। और आपको बता दें, Ligament दो हड्डियों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है, यानी दो अस्थियों को आपस में जोड़ता है, दो हड्डियों को आपस में कनेक्ट करता है। इसी कारण हम गर्दन, हाथ, अंगुलियां आदि को आसानी से हिला डुला सकते हैं, यानी स्नायु अथवा Ligament के कारण ही हम इन चीजों को हिला डुला सकते हैं। फिर अगला है टेंडन या कंडरा। तो कंडरा भी तंतुमय संयोजी ऊतक होता है। यह जो टेंडन है ये भी तंतुमय संयोजी ऊतक होता है। यह मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ता है। किसको? मांसपेशियों को, यानी मसल्स को Bone से कनेक्ट करता है या Bone से जोड़ता है। फिर नेक्स्ट है वसा ऊतक, जिसे फैटी टिश्यू कहा जाता है। इसे Adipose tissue भी कहा जाता है। Adipose tissue ये वसा का संचय करता है, क्योंकि नाम ही है इसका वसा ऊतक, इसलिए ये वसा का संचय करता है या फैट का संचय करता है। यह ऊतक स्किन के नीचे, जो हमारी स्किन होती है, त्वचा होती है, उसके नीचे आंतरिक अंग जो होते हैं, आंतरिक अंगों के बीच में पाया जाता है। यही ऊतक दिल, किडनी, आंखों को धक्कों व झटकों से बचाता है। यानी जो वसा ऊतक है ये दिल, किडनी, आंखों को धक्कों और झटकों से बचाता है, सेफ रखता है। फिर नेक्स्ट है एरियोलर ऊतक या अंतरालीय ऊतक। तो यह ढीला संयोजी ऊतक होता है, या कह लीजिए कि लूज connective tissue होता है, लूज, और पूरे शरीर में व्यापक रूप से फैला होता है, विस्तार रूप से फैला होता है। यह ऊतक स्किन मसल्स के बीच और अंगों के बीच में पाया जाता है। कहाँ कहाँ पर? स्किन मसल्स के बीच में, ब्लड सेल वेसल्स जो होती हैं उनके चारों तरफ और अंगों के बीच में पाया जाता है तथा अस्थि मज्जा में भी पाया जाता है। और आपको बता दें कि भीतरी अंगों को सहारा देता है, उनकी मरम्मत करता है। चलिए अब संयोजी ऊतक के कार्यों को समझ लेते हैं, अर्थात फंक्शन ऑफ connective tissue के बारे में जान लेते हैं। पहला कार्य है, यह पैकिंग पदार्थ या पैकिंग मटेरियल के रूप में कार्य करता है, यानी ये अंगों और ऊतकों को आपस में बांधने का कार्य करता है। यथास्थान साधे रहता है, यानी जहां पर वे होते हैं वहीं पर उनको रोके रखने का कार्य करता है। इसीलिए इसको अवलंबन ऊतक भी कहा जाता है, सपोर्टिंग टिश्यू भी कहा जाता है। फिर दूसरा कार्य है, ऊतक कोशिकाओं और रुधिर वाहिनियों के बीच रासायनिक पदार्थों के लेन देन में माध्यम का कार्य करता है। यानी जो ऊतक है ये कोशिकाओं और रुधिर वाहिनियों के बीच में, कोशिकाओं और ब्लड वेसल्स के बीच में रासायनिक पदार्थों के आदान प्रदान में काम करता है या लेन देन में माध्यम का काम करता है। फिर नेक्स्ट है, अंतरांगों पर तंतुमय रक्षात्मक आवरण बनाता है। जो हमारे शरीर के आंतरिक अंग होते हैं, चाहे वो हृदय हो, किडनी हो, जो कुछ भी है, उनमें तंतुमय रक्षात्मक आवरण बनाता है। फिर नेक्स्ट है, एपिथेलियम की आधार कला बनाता है। और जो एपिथेलियम ऊतक मैंने पढ़ाया था पिछले वीडियो में, अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो जाकर के चैनल से देख सकते हैं। सचित्र उसमें सभी प्रकारों के बारे में सब कुछ डिटेल से समझाया हुआ है। तो उसकी आधार कला का निर्माण करता है, बेस मेम्ब्रेन को बनाता है। फिर नेक्स्ट है, अंतरांगों एवं ऊतकों को आवश्यक लोच प्रदान करता है, चिकनाहट प्रदान करता है और दृढ़ता भी प्रदान करता है तथा धक्कों को सहने का काम भी करता है। फिर नेक्स्ट है, यह रासायनिक पदार्थों का संग्रह एवं संवहन भी करता है। जो रासायनिक पदार्थ होते हैं उनको इकट्ठा भी करता है और उनको लाता ले जाता भी है, संवहन भी करता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, या विषैले पदार्थों व सूक्ष्म जीवों को नष्ट करके शरीर की रक्षा भी करता है। जो विषैले पदार्थ होते हैं, टॉक्सिन्स होते हैं और जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनको नष्ट कर देता है, खत्म कर देता है। इस तरह से हमारे शरीर की रक्षा हो जाती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, घायल और संक्रमित स्थानों पर यह मृत कोशिकाओं को नष्ट करके सफाई एवं मरम्मत का भी कार्य करता है। यानी कि अगर हम कहीं पर घायल हो गए हैं, कहीं पर हमारे शरीर में संक्रमण है, तो उन स्थानों पर जो मृत कोशिकाएं होती हैं, जो कोशिकाएं मर जाती हैं, उनको ये नष्ट कर देता है। नष्ट करके जब नष्ट हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी मरी हुई कोशिकाएं, सड़ी हुई कोशिकाएं, तो वहाँ पर सफाई हो जाएगी और फिर ये मरम्मत का भी कार्य करता है, यानी नई कोशिकाएं को बनाने का भी कार्य करता है। फिर नेक्स्ट है, हड्डियों और उपास्थियों के रूप में शरीर का अवलंबी ढांचा बनाता है। चूँकि ये जो हड्डियां होती हैं ये भी संयोजी ऊतक है, जो उपास्थियां होती हैं ये भी संयोजी ऊतक है, तो शरीर की चाहे छोटी हड्डी हो चाहे बड़ी हड्डी हो, ये सभी हड्डियां मिल करके हमारे शरीर का ढांचा बनाती हैं, शरीर को साधे रखने का कार्य करती हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, हड्डियों और पेशियों को दृढ़तापूर्वक आपस में जोड़कर यह गति एवं गमन में सहायता करता है। क्योंकि जो हमारे शरीर की हड्डियां हैं और जो हमारे शरीर की पेशी यानी मांस है उसको आपस में जोड़ता है, और कैसे जोड़ता है, दृढ़तापूर्वक जोड़े रखता है। इसी के कारण हम लोग गति कर सकते हैं, गमन कर सकते हैं, चल सकते हैं, दौड़ सकते हैं। यानी कुल मिलाकर के इतने सारे मुख्य मुख्य इसके कार्य होते हैं।